बॉलिवुट की हर खबर के लिए प्रस कीजे बेल आइकन और जुड़े रहे ये वाट्सअप बॉलिवुट के साथ सुषान सिंग राजफूत के मेंटल हेल्फ पर डॉक्टर सुजैन के दस बड़े खुला से सुषान का ट्रीटमिन्ट कर चुकी डॉक्टर सुजैन वॉकर ने कहा कि रिया ने उन्हें बताया था कि सुषान को सुसाइडल थौट्स आ रहे थे सुषान ने मुंबई पुलिस को जो बयान दिया है वो अब सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इसमें उन्होंने ये क्लेम भी किया कि सुषान को यकीन होने लगा था कि वो अब ठीक नहीं हो सकते डॉक्टर के मुताबिक सुषान बाइपोलर डिसॉर्डर से जूँज रहे थे सुषान ने अपने बयान में कहा सुषान के एंग्जाइटी 2013 एंफोर्टीन में काफी बढ़ गई थी अटेंशन डेफिसीट हाइपर एक्टिविटे डिसॉर्डर ADHD के ट्रीटमेंट के दौरान कॉंसेंट्रेशन बढ़ाने के लिए वो हफते में दो बार एड्रॉल दवा लेते थे सुषान ने कहा वो बहुत शर्मीले थे इसके चलते उनके साथ ही उन्हें चिढ़ाते थे जब वो 15-16 साल के थे तब पैनिक अटैक से उनकी मा का निधन हो गया था उनके बताये अनुसार वो मा के बेहत करीब थे सुषान ने ये भी बताया मा के निधन के बाद वो अपनी बेहनों के करीब आये लेकिन मुझे वो पिता के करीब नहीं दिखे सुषान, स्पेस, एस्ट्रोनॉमी और फिजिक्स के बारे में डिसकशन करते थे सुषान के मुताबिक जब सुषान से उनकी पहली मुलाकात हुई तब वो बहुत घबराए हुए थे वो कहती हैं एंग्जाइटी को 1 से 10 के स्केल पर मापा जाए तो उनकी मेंटल कंडिशन 9 पर पहुँच गई थी सुषान ने रिया से बात चीत के बेसिस पर कहा कि उन्हें लगता था कि रिया सुषान का बहुत अच्छे से ध्यान रख रही थी सुषान का कहना है सुषान खुद अपनी बिमारी को लेकर लापरवा थे उनके मुताबिक जून में रिया ने उनसे बात की थी और बताया कि सुशान्त ने दवाएं लेनी बंद कर दी है और उनकी मानसिक हालत बिगड़ती जा रही थी सुजैन ने अपने स्टेट्मेंट में ये भी कहा कि सुशान्त को अपनी बिमारी के बारे में पता था लेकिन वो इसे मानने के लिए तयार नहीं थे और वो जल से जल ठीक होना चाहते थे जो पॉसिबल नहीं था वेरिंट फैक्स में से कौन सा फैक्स आपको सबसे जादा शौकिंग लगा है कमेंस के जरीए हमें जरूर बताईए और ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहें वास्ट्स आप बॉलिवूड